नमस्कार, Hindi Sahitya warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। जेआरएफ 2021 की तैयारियों के अंतर्गत दोस्तों हम आज से अपनी एक्सपेक्टेड क्वेश्चन सीरीज शुरू करने जा रहे हैं, जिसमें हम यूजीसी नेट फर्स्ट पेपर के रिगार्डिंग लगभग दस पंद्रह पंद्रह क्वेश्चनों को लगातार डिस्कस करेंगे। और ये वाली सीरीज़ हमारी लगातार जब तक कि यूजीसी नेट की परीक्षा हो नहीं जाती तब तक चलती रहेगी और इसका जो हमारा मीडियम रहेगा वो हिंदी में रहेगा। बेसिकली जो Hindi Sahitya warta चैनल है वो यूजीसी नेट हिंदी की तैयारियां यहां पर करवाता है, लेकिन इसके साथ ही साथ दोस्तों यूजीसी नेट में हम देखते हैं कि पेपर में जो फर्स्ट पेपर की जो भूमिका है वो बहुत ज़्यादा मानी जाती है और इसी के चलते हमने ये कोशिश की है कि जो एक्सपेक्टेड क्वेश्चन की सीरीज़ है वो चलाई जाए एग्ज़ाम तक। तो इसमें हम लगभग 10-12 प्रश्न हर रोज़ लेकर आएंगे। तो उम्मीद करता हूं कि ये आप सब लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल होगी। तो चलिए बिना देर किए शुरुआत करते हैं आज के लेक्चर की और सबसे पहले देख लेते हैं अपना पहला प्रश्न। तो सबसे पहले यहाँ पर प्रश्न पूछा गया है, देखिए, जब शिक्षार्थी आत्मनिर्देशित या जिसको कहते हैं हम सेल्फ डायरेक्टेड होता है तो ऐसी स्थिति को दर्शाने के लिए निम्न में से कौन से शब्द का प्रयोग किया जाता है। तो एक चीज़ आप देखते हैं कि जो फर्स्ट पेपर है हमारा उसमें लगभग 10 यूनिट्स हैं और मेनली हर दिन हम क्या करेंगे कि आपके प्रत्येक यूनिट से लगभग <clears throat> एक एक प्रश्न रखने की उसमें हम कोशिश करेंगे। हालांकि इसमें डेटा इंटरप्रिटेशन और कुछ दूसरी चीज़ें हैं, उनको यहाँ पर Mcqs के ज़रिए बताना थोड़ा सा मुश्किल है, लेकिन दूसरी जितनी भी हमारी इसमें यूनिट्स हैं फर्स्ट यूनिट से लेकर के लास्ट तक, उनको हम डिस्कस इसमें ज़रूर करेंगे, जो जो भी महत्वपूर्ण प्रश्न बनने की संभावना रहती है। देखिए, जब शिक्षार्थी आत्मनिर्देशित होता है तो ऐसी स्थिति को क्या कहा जाता है, इसको कहते हैं आपका, देखिए विकल्प नंबर 3 है, देखिए अंडरगोगिकल या फिर एंड्रागोजिकल भी इसको कहा जाता है। ठीक है, तो इसका जो सही उत्तर होगा आपका विकल्प नंबर 3। आइए अब हम देख लेते हैं कि जो आपका अंडरगोगिकल है उसको थोड़ा सा उसके बारे में जान लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए क्या लिखा गया है, एंड्रागोजिकल अप्रोच, इसे शिष्य केंद्रित या शिक्षार्थी केंद्रित शिक्षण भी कहा जाता है। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है। देखिए कई बार हो सकता है इसको पूछा जाए, आपकी अप्रोच दो तरीके की जो आपकी शिक्षण प्रतिरूप माना जाता है, है ना। जैसे आपका पहले होता है आपका जिसको हम पेडागॉजिकल अप्रोच कहते हैं, दूसरा आता है आपका एंड्रागॉजिकल अप्रोच। तो इसमें देखिए, इसमें जो शिक्षा है जो शिष्य केंद्रित या शिक्षार्थी केंद्रित शिक्षा प्रदान की जाती है। इसके अंतर्गत शिक्षार्थी अधिकतर आत्मनिर्देशित होता है और स्वयं उत्तरदायी माना जाता है। शिक्षार्थी का हित केवल ज्ञान प्राप्त करने तक सीमित नहीं है, बल्कि उसकी विवेचना में भी निहित है। शिक्षार्थी सीखने की गति भी स्वयं निर्धारित करता है। शिक्षक का कार्य सीखने के लिए मार्गदर्शन एवं सुगम वातावरण तैयार करना है। स्वमूल्यांकन भी इस दृष्टिकोण की एक विशेषता है। तो ये इंपॉर्टेंट चीज़ है जो देखते हैं आप एंड्रागॉजिकल अप्रोच में है कि ये छात्र केंद्रित ही मानी जाती है और इसके केंद्र में किसको माना जाता है? छात्र या शिष्य को ही, शिक्षार्थी को ही माना जाता है। क्लियर है? अगर हम बात करें दूसरा, देखिए जो पेडागोजिकल अप्रोच है, जिसको हम प्रशिक्षक केंद्रित कहते हैं या अध्यापक केंद्रित भी कहा जा सकता है, इसको हम शिक्षण का परंपरागत दृष्टिकोण मानते हैं। तो ये इस तरीके से भी प्रश्न पूछा जा सकता है कि शिक्षण का परंपरागत दृष्टिकोण क्या है, तो वो है आपका पेडागोजिकल अप्रोच, जिसको प्रशिक्षक केंद्रित दृष्टिकोण भी कहा जाता है। और इसमें क्या होता है कि आपका जो शिक्षक का शिक्षण अधिगम जो प्रक्रिया है वो गति, सामग्री, प्रवृत्ति पर पूर्ण नियंत्रण रहता है। उसमें मतलब सब कुछ चीज़ें किसके अनुसार चलेगी, वहाँ पर टीचर के अनुसार चलेगी। तो ये दो चीज़ें हैं, इसके बारे में आपको थोड़ी सी जानकारी होना ज़रूरी है। और जो आप देखते हैं कि पहली और दूसरी जो यूनिट है आपका शिक्षण अधिगम और दूसरा आपका अनुसंधान या रिसर्च जो मेथोडोलॉजी है, वहाँ से बहुत ज़्यादा प्रश्न पूछे जाते हैं और उसमें आपको एलिमिनेट करने की भी क्षमता आपके पास होनी चाहिए। इस तरीके के प्रश्न अब ज़्यादा पूछे जा रहे हैं। तो चलिए आगे अब देख लेते हैं प्रश्न नंबर दो। यह देखिए कि प्रयोगात्मक अनुसंधान में कौन सी प्रक्रिया की आवश्यकता नहीं होती है। तो देखिए आपका जो एक्सपेरिमेंटल रिसर्च की बात इसमें कही गई है कि इसमें कौन सी ऐसी प्रक्रिया है जिसकी आवश्यकता नहीं होती है। तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए वो होगा विकल्प नंबर चार, सामग्री विश्लेषण। तो देखिए सामग्री विश्लेषण जिसको हम कंटेंट एनालिसिस कहते हैं, इसकी आवश्यकता इसमें नहीं मानी जाती है जो आपका एक्सपेरिमेंटल रिसर्च होता है। ठीक है, बाकी चीज़ें उसमें सब की सब निहित होती हैं या उनकी आवश्यकता में पड़ती है, अवलोकन की भी और आपका मैनिपुलेशन की भी और उसके बाद कंट्रोल भी, जो नियंत्रण हम जिसको कहते हैं उसकी आवश्यकता भी पड़ती है। चलिए अब थोड़ा सा देख लेते हैं आपका प्रयोगात्मक अनुसंधान क्या है। तो देखिए आप देखते हैं कि जो रिसर्च है उसके टाइप्स अलग अलग हैं, है ना, उसके प्रकार हैं। उद्देश्यों के आधार पर अगर हम बात करें तो अनुसंधान के पांच प्रकार माने जाते हैं। तो देखिए कौन कौन से रिसर्च या आपके अनुसंधान के प्रकार हैं उसके बारे में भी एक बार आपको ज़रूर पढ़ने की आवश्यकता है, क्योंकि आप देखते हैं कि रिसर्च के प्रकार और रिसर्च की जो बाधाएं या जो अन्य चीज़ें हैं इससे रिलेटेड, उनसे प्रश्न बनने की संभावना रहती है। और यहाँ पर हमने प्रश्न रखा है आपका जो एक्सपेरिमेंटल रिसर्च है उससे रिलेटेड। तो ये देखिए एक्सपेरिमेंटल रिसर्च किसके अनुसार आता है, ये आता है आपका उद्देश्य के आधार पर अनुसंधान के प्रकारों में से एक प्रकार इसको माना जाता है। अगर हम बात करें उद्देश्य के आधार पर आपके जो अनुसंधान या रिसर्च के कितने प्रकार हैं, तो ये पांच प्रकार के होते हैं। इसमें सबसे पहले आता है आपका वर्णनात्मक अनुसंधान, फिर आता है सहसंबंध अनुसंधान, फिर व्याख्यात्मक अनुसंधान और चौथा है आपका समन्वेषी अनुसंधान और आखिर में इसमें आता है प्रायोगिक या फिर प्रयोगात्मक अनुसंधान अनुसंधान। ठीक है, तो देखिए प्रयोगात्मक जो अनुसंधान होता है यह कारण और प्रभाव संबंधों को उजागर करता है कि जो भी कारण हैं आपके, उनके कारणों और प्रभाव के आपसी जो संबंध है उसको ये उजागर करता है आपका जो एक्सपेरिमेंटल रिसर्च माना जाता है। जब एक घटना दूसरी घटना को अंजाम दे सकती है तो उसमें हम देखते हैं कि कौन सा अनुसंधान या कौन सा रिसर्च होता है वो वो आपका प्रयोगात्मक अनुसंधान माना जाता है। जैसे यहाँ पर लिखा गया है देखिए कि धूम्रपान की वजह से फेफड़ों का कैंसर होता है। तो देखिए एक में कारण क्या है, किस कारण से होता है, धूम्रपान से होता है। तो ये क्या है, आपका अंजाम दे रहा है किसको, कैंसर को, ठीक है। तो इसको हम क्या कहते हैं, प्रयोगात्मक अनुसंधान कहते हैं। आई होप आप सब लोगों को क्लियर हो रहा होगा अच्छे से कि जो जो चीज़ें मैं यहाँ पर आपको करवा रहा हूँ। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं। प्रश्न संख्या तीन है, देखिए सत्य कथन बताइए। तो यहाँ पर देखिए क्या कहा गया है कि आपने एक सत्य कथन छांटना है। तो इस तरीके के प्रश्न आप देखते हैं कि पहली और दूसरी यूनिट से बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं। यहाँ पर लिखा गया है कि अनुसंधान में उद्देश्यों को प्रश्न के रूप में स्पष्ट किया जा सकता है। दूसरा है कि अनुसंधान में उद्देश्यों को कथन के रूप में स्पष्ट किया जा सकता है। तो ये वाला जो प्रश्न पूछा गया है ये अनुसंधान के जो उद्देश्य हैं या रिसर्च के जो उद्देश्य हैं उनसे ही इसको पूछा गया है। कौन-कौन से इसके प्रमुख उद्देश्य हैं ये भी आपको पता होना चाहिए। तो मैं रिकमेंड करूंगा आपके लिए फर्स्ट पेपर के लिए जो पुस्तक है देखिए के वी एस मदान की UGC NET first paper की है ना, तो उसको आप लीजिए, वो बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है। और जितने भी आपके ऑनलाइन एजुकेटर हैं या जो दूसरे एजुकेटर्स हैं सब के सब इसी बुक को ही ज़्यादा प्रेफर करते हैं और बहुतों के नोट्स भी आपने देखे होंगे कि इसी बुक से बने हुए हैं, ठीक है। तो आगे देखिए कि अनुसंधान के उद्देश्य शोध निबंध के प्रथम अध्याय में वर्णित होते हैं या फिर इनमें से कोई नहीं। तो देखिए इस प्रश्न का जो सही उत्तर होगा वो होगा विकल्प नंबर दो। आपके जो अनुसंधान में उद्देश्यों को किसके रूप में स्पष्ट किया जा सकता है वो आपके कथन के रूप में स्पष्ट किया जा सकता है। तो दो इसका सही उत्तर होगा। अगर आपको लगता है दोस्तों कि कुछ एक प्रश्न मुझसे गलत हो रहे हैं या कुछ प्रश्नों के उत्तर अलग हो सकते हैं तो वो भी आप मुझे बता सकते हैं, क्योंकि आप देखते हैं कि फर्स्ट पेपर में बहुत ही ज़्यादा आपकी जो स्मरण शक्ति या किस उसको कहते हैं कि आपकी एनालिटिकल जो पावर है उसके ज़रिए ही हम कर सकते हैं। ऐसे नहीं कि इसको हम रट्टा मार के कर सकते हैं। फर्स्ट पेपर बहुत ही ओपन माइंड से आपको करना है और बिल्कुल निष्पक्ष तरीके से जब आप इसको करते हैं तो बहुत ज़्यादा चांसेस हो जाते हैं कि आपका पेपर जो है अच्छे से होता है। इसको आपने बिल्कुल ज़बरदस्ती नहीं पढ़ना है, इसको ओपन खुले दिमाग से इसको पढ़िएगा। चलिए अगला प्रश्न है, देखिए प्रश्न संख्या चार, निम्नलिखित में से कक्षा में संप्रेषण की सबसे शक्तिशाली बाधा कौन सी होती है? तो देखिए कक्षा संप्रेषण या आपका जो कम्युनिकेशन है, है ना, कम्युनिकेशन से भी एक आधा प्रश्न आपको हर बार ही पूछा जाता है, है ना। एक आधा क्या मतलब तीन चार प्रश्न या ऐसे बहुत सारे प्रश्न जो आप कम्युनिकेशन से भी देखते हैं, पांच प्रश्न आप हर एक यूनिट से पांच पांच प्रश्न मान मान के आप चलिए। तो कम्युनिकेशन सबसे इजी भी माना जाता है यूजीसी नेट के फर्स्ट यूनिट के लिए। तो यहाँ पर देखिए कि <clears throat> कक्षा संप्रेषण की सबसे शक्तिशाली बाधा कौन सी मानी जाती है, तो ये आपका विकल्प है। देखिए भ्रमित शिक्षक है, कक्षा में शोर है, कक्षा के बाहर अशांति का वातावरण या फिर शिक्षण सहायक सामग्री का अभाव। तो इसमें देखिए इसका जो सही उत्तर होगा वो होगा आपका विकल्प नंबर एक, भ्रमित शिक्षक। तो सही जो उत्तर होगा वो क्या है आपका, भ्रमित शिक्षक होगा कि जो कक्षा संप्रेषण का सबसे शक्तिशाली बाधा जिसको माना जाता है।
सही उत्तर होगा इसका विकल्प नंबर एक, भ्रमित शिक्षक। तो देखिए भ्रमित शिक्षक इसका उत्तर क्यों होगा, क्योंकि कक्षा में यदि शोर होगा तो वो ज़्यादा उतनी बाधा उत्पन्न नहीं करेगा जितनी ज़्यादा बाधा कहाँ से होगी, शिक्षक से होगी, क्योंकि शिक्षक ही क्या है वही आपकी क्लास को नियंत्रित करेगा, कक्षा के शोर को वो कम कर सकता है और कक्षा के बाहर अशांति के वातावरण से भी हो सकता है थोड़ा बहुत प्रभाव पड़े, लेकिन अत्यधिक जो प्रभाव यहाँ पर देखा जाता है वो किससे माना जाएगा, वो आपका भ्रमित शिक्षक से ही माना जाएगा। तो विकल्प नंबर एक इसका बिल्कुल सही उत्तर होगा। और इस तरीके से प्रश्न आप देखते हैं कि आपको ये लगता है कि चारों के चारों के जो ऑप्शन है वो कहीं ना कहीं ज़्यादा ऐसा लगता है कि ये भी इसका उत्तर हो सकता है, वो भी इसका उत्तर हो सकता है। तो वहाँ पर हमने बिल्कुल जो सटीक और जिसकी प्रोबेबिलिटी सबसे ज़्यादा है उसको ही हमने क्या रखना है, सही उत्तर करना है। तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए भ्रमित शिक्षक। चलिए अगला है देखिए प्रश्न संख्या पांच, एक शिक्षक को कक्षा में अपने विचार प्रस्तुत करते हुए इस बात का ध्यान रखना चाहिए। तो देखिए जब आप एक शिक्षक हैं तो आपको कक्षा में अपने विचार प्रस्तुत करते हुए किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए, ये भी इंपॉर्टेंट है आपकी शिक्षण विधि में या शिक्षण अधिगम से रिलेटेड ये प्रश्न है। तो यहाँ पर देखिए इसमें लिखा गया है कि कक्षा में दूसरे विचार भी हो सकते हैं, तो बिल्कुल सही बात है, और सभी छात्र जो है वो सजातीय नहीं है या एक समान नहीं है। नेक्स्ट है देखिए कि विचारों की असहमति स्वाभाविक है। तो ये तीनों ही बातें क्या है अपने आप में सत्य साबित होती हैं कि कक्षा में दूसरे विचार भी होते हैं, मेनली एक ही विचार को हम नहीं ले सकते और अलग अलग छात्र हैं, अलग अलग उनकी सोच होती है, ठीक है। विचारों की जो असहमति भी स्वाभाविक ही मानी जाती है कि अगर विचारों में टकराहट ही नहीं होगी तो हम प्रगति भी नहीं कर सकते हैं। तो इसलिए ये जो तीनों कथन क्या है सही है। विकल्प नंबर एक देखिए, एक दो और तीन इसमें क्या होगा, बिल्कुल सही उत्तर होगा। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। तो यहाँ पर लिखा गया है देखिए, यदि किसी भाषा में सर्टेन का कूट लेखन X V I G Z R M किया जाता है तो उस भाषा में M U N D A N E का कूटन कैसे किया जाएगा। तो देखिए इस तरीके का जो कूट वाले प्रश्न हैं वो भी UGC NET की परीक्षा में पूछे जाते हैं और हर बार ही ये पूछे जाते हैं। बहुत सिंपल से ये क्वेश्चन होते हैं, इनको आप टाइम दीजिए और ये आपकी संभावना बहुत कम कर देता है गलत होने की अगर आप इनको अच्छे से समझ के करेंगे। तो देखिए इन प्रश्नों को जानने के लिए या इनका उत्तर ढूंढने के लिए एक तो हमें सबसे पहले जितने भी आपके जो अल्फ़ाबेट आते हैं अंग्रेजी वर्णमाला में उनको आप याद कर लीजिए कि पहले नंबर पर जैसे ए है, छब्बीसवें पर जेड है, है ना। तो ऐसे इनके आपको इनका स्थान निश्चित कर लेना है या याद कर लेना है अपने जहन में कि ए पहले पे आता है, डी चौथे पे आता है, ठीक है, एस उन्नीसवें पे आता है, तो इस तरीके से टी बीसवें पे आता है। तो इस तरीके से जब आप याद करेंगे तो ये आपके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल हो जाता है। और कई बार आप देखते हैं कि इस तरीके से ही प्रश्न पूछे जाते हैं और ये वाला प्रश्न भी ठीक वैसे ही पूछा गया है। तो देखिए इसका जो सही उत्तर होगा वो होगा आपका विकल्प नंबर सी, यहाँ पर N F M W Z M V. तो आइए आप देखते हैं हम ये किस तरीके से यहाँ पर हुआ है। तो देखिए यहाँ पर देखिए क्या किया गया है, सर्टेन की जगह क्या लिखा है, X V I G Z R M. तो सी यहाँ से देखिए, सी है तीसरे नंबर पर, ठीक है। अब हम यहाँ से देखेंगे कि यहाँ हमने उल्टा करके इसको लिख दिया है कि तीसरे नंबर पर क्या है, एक्स है, ठीक है। तो देखिए आगे एक्स है, उसके बाद ई, ई आता है आपके पांचवें नंबर पे। तो यहाँ से हम देखेंगे पीछे से, जेड से लेकर के पीछे को देखेंगे पांचवें नंबर पे, तो क्या आता है, वी आता है। तो ठीक इसी तरीके से अगर आप इसको मिलान करेंगे तो यहाँ पर एम है, देखिए M U N D A N E, तो एम की जगह क्या आएगा, एन आएगा, ठीक है। तो ये आप इसको एक बार इस तरीके से देखिए, चाहे आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं इसको समझने के लिए। बहुत ही सिंपल है ये, अलग अलग तरीके हो सकते हैं, उनको हम अलग प्रश्न में डिस्कस करेंगे। यहाँ पर मैं कुछ ज़्यादा आपको नहीं बताने की कोशिश करूँगा क्योंकि हमारी ये क्वेश्चन सीरीज ही है, तो मेनली मैं आपको थोड़ा सा हिंट यहाँ से देने की कोशिश करूँगा। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं आपका। उस कूट का चयन कीजिए जो यह दर्शाए कि यह निष्कर्ष सही रूप से प्रदत्त आधार वाक्यों से ही प्राप्त हुए हैं। तो ऐसे प्रश्न भी UGC NET के फर्स्ट पेपर में पूछे जाते हैं। तो यहाँ पर देखिए आधार वाक्य दिए होंगे आपको, तो फिर उसका आपको निष्कर्ष निकालना है। तो यहाँ पर पूछा गया है कि सभी लड़के पुरुष हैं। तो देखिए जब इस तरीके का आपको आए तो एक तो ये चीज़ है कि यहाँ पर आपने सर्कल में इसको ले लेना है। तो यहाँ पर ये मान के चलिए आपके ये क्या है, लड़के हैं, तो ये क्या है, पुरुष हैं, तो पुरुष हैं ये सभी हैं, ठीक है। आ, सभी लड़के क्या हैं, पुरुष हैं, तो ये लड़के हैं, ये क्या हैं, पुरुष हैं सभी, ठीक है। ठीक वैसे ही फिर आगे जो आधार वाक्य दूसरा है देखिए ये कहता है कि सभी पुरुष क्या हैं, पिता हैं। तो ये जो पुरुष हैं ये सारे के सारे क्या हैं, पिता हैं। हमने बाहर एक और सर्कल कर दिया इसको, तो इसमें क्या आ जाएगा, पिता आ जाएगा, ठीक है। तो निष्कर्ष अब देख लेते हैं हम क्या क्या है कि कुछ पुरुष क्या हैं, लड़के हैं। तो यहाँ पर देखिए पुरुष हैं तो वो क्या हैं, लड़के हैं, तो ये बात क्या है, सही है। अब आता है कि सभी लड़के आपके क्या हैं, पिता हैं। तो ये लड़के हैं तो ये सब के सब क्या है, पिता है, ये तो हमें दिख ही रहा है। तो इसमें कोई ज़्यादा सोचने वाली बात नहीं थी। हालांकि कुछ एक प्रश्न आपके बहुत सारे थोड़े से कॉम्प्लिकेटेड इसमें होते हैं। आगे आने वाली जो अपनी सीरीज़ है इसमें हम लगातार इस तरीके के प्रश्नों को करते रहेंगे, तो वहाँ पर उन चीज़ों को हम समझते जाएंगे। तो यहाँ पर आपके जो विकल्प हैं वो दोनों ही क्या हो जाएंगे, सही हो जाएंगे। निष्कर्ष एक भी ठीक है और दूसरा भी आपका क्या है, सही है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न हम देख लेते हैं। प्रश्न संख्या आठ है, देखिए बी सी डी का पूर्ण रूप क्या है। तो देखिए बी सी डी, तो ये आपका कंप्यूटर से है, आई सी टी से इसको लिया गया है। आपका प्रश्न यहाँ पर रखा गया है बाइनरी के रिगार्डिंग। तो यहाँ पर देखिए बी सी डी और इस तरीके के जो आपकी फुल फॉर्म है ये भी UGC NET first paper की परीक्षा में कई बार पूछी जाती है और इससे आपको जितनी भी यहाँ से संबंधित जो आपकी ये एब्रीविएशंस हैं उनको याद करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और भी महत्वपूर्ण चीज़ें हैं उनके बारे में हम आगे डिस्कस करेंगे। आज हमारा पहला दिन है तो मैंने बेसिक बेसिक से क्वेश्चन ही आपके बीच में रखे हैं। तो यहाँ पर है देखिए बाइनरी कोडेड डेसिमल, तो सही उत्तर होगा इसका विकल्प नंबर ए। क्लियर है। अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न संख्या नाइन, वो है कि निम्नलिखित में से कौन सी प्राकृतिक आपदा हर वर्ष भारतीय लोगों पर सबसे अधिक प्रभाव डालती है? तो ये भी बहुत सिंपल सा प्रश्न है, तो इसका जो सही उत्तर होगा बाढ़, चक्रवात, भूकंप, भूस्खलन, ये कभी कभार ही होता है, लेकिन बाढ़ से आप देखते हैं कि हर वर्ष कहीं ना कहीं ज़्यादा जो जन सामान्य है वो प्रभावित होता है भारतवर्ष में। तो इसका जो सही उत्तर होगा आपका बाढ़ होगा, विकल्प नंबर दो। चलिए आज का आखिरी प्रश्न हम देख लेते हैं कि कौन सा है। तो इसमें देखिए कि निम्नलिखित में से किस संगठन ने राष्ट्रीय मूल्यांकन एवं प्रत्यायन परिषद की स्थापना की है? तो देखिए इसका जो सही उत्तर होगा वो होगा यूजीसी। तो राष्ट्रीय मूल्यांकन एवं प्रत्यायन परिषद का मतलब है आपका नैक, एन ए ए सी, ठीक है। तो यूजीसी ने इसकी स्थापना की थी। आगे है देखिए इसके बारे में थोड़ा सी चीज़ें जान लेते हैं कि इसकी स्थापना कब हुई थी। तो राष्ट्रीय मूल्यांक मूल्यांकन एवं प्रत्यायन परिषद, जिसको हम national assessment and accreditation council या नैक के नाम से भी जान, जानते हैं, यह एक संस्थान है जो भारत के उच्च शिक्षा अन्य शिक्षा संस्थानों का आकलन तथा प्रत्यायन या मान्यता का कार्य करती है और इसकी स्थापना 1994 में की गई थी। और मूल्यांकन एवं प्रत्यायन को मूलतः किसी भी शैक्षिक संस्था की गुणवत्ता की स्थिति को समझने के लिए प्रयोग किया जाता है और वास्तव में यह मूल्यांकन यह निर्धारित करता है कि कोई भी शैक्षणिक संस्था या विश्वविद्यालय प्रमाणन एजेंसी के द्वारा जो निर्धारित गुणवत्ता के मानकों को किस तरह या किस स्तर तक पूरा कर रहा है। तो ये था नैक। तो ये थे आज के मेनली दस प्रश्न दोस्तों जो मैंने आपके बीच में रख दिए हैं। अगर इन दस प्रश्नों में कुछ एक गलतियां हैं तो आप कमेंट सेक्शन में जाकर मुझसे बता सकते हैं। और फिलहाल आज के लिए इतना ही, कल फिर मिलेंगे दस और प्रश्नों के साथ। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। शुक्रिया। जय हिंद, जय भारत।